नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि VPO भर्ती के 1468 पद, जिसका विज्ञापन जारी हो चुका है और आप 23 मई से इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो इस परीक्षा में मुख्य परीक्षा के लिए पैट 2022 में कितना कट ऑफ चाहिए? देखिए, बहुत सारे छात्र इस असमंजस में रहते हैं कि क्या हम मेन एग्ज़ाम दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे, तैयारी करें या ना करें। अब उनको दो महीने बाद ये पता चला कि हमारा मेन एग्ज़ाम के लिए क्वालिफाई हो गया है, तो फिर तैयारी करने के लिए उतना समय बचता नहीं है जितना समय आज की डेट में होता है। ठीक है, तो कितना कट ऑफ आपको चाहिए पैट 2022 में और इस परीक्षा का SYLLABUS क्या होगा और इसका एग्ज़ाम upsssc किस महीने में कंडक्ट करा लेगा, तो इन सभी बातों को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मैंने upsssc से प्राप्त की है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपका पूरा जितना भी डाउट है इस भर्ती को लेकर वो सब क्लियर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती को लेकर कोई भी ऑथेंटिक न्यूज़ सबसे पहले आपको मिल जाए। दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके पदों को लेकर कि इसमें कुल कितने पद हैं। देखिए, ग्राम पंचायत अधिकारी की ये पोस्ट है और लेवल थ्री की पोस्ट है, यानी कि 2000 ग्रेड पे की ये जॉब है। ठीक है, और पदों की जो प्रकृति है वो स्थायी है। दोस्तों, इसमें कुल पदों की बात करें तो भैया 1468 इसमें कुल पद हैं, जिसमें ईडब्ल्यूएस के केवल 117 पद हैं और ओबीसी के केवल 139 पद हैं और एसटी के 7 हैं, एससी के 356 हैं और जनरल के आठ सौ उनचास इसमें पद हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें आप जो है आवेदन कब से कब तक कर सकते हैं? देखिए, विज्ञापन जो है इसमें आज जारी हो चुका है, सारी कल जारी हो चुका है 16 मई को, और 23 मई से इसमें जो है आप फॉर्म भर सकते हैं। और ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करने की, सबमिट करने की जो लास्ट डेट है वो 12 जून है, यानी कि 12 जून तक आपके पास सारे के सारे डॉक्यूमेंट होने चाहिए। यानी कि ट्रिपल सी आपको 12 जून से पहले आपके हाथ में होना चाहिए। और अगर किसी के पास ईडब्ल्यूएस है तो उसका ईडब्ल्यूएस भी 12 जून से पहले उसके हाथ में होना चाहिए। ठीक है, और आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि, यानी कि आवेदन में आप करेक्शन कर सकते हो 19 जून तक। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि मुख्य परीक्षा के लिए कितना कट ऑफ पैट 2022 के आधार पर चाहिए होगा, यानी कि आप जो है कितना स्कोर आपका है पैट 2022 में, जिससे आप जो है VPO का मेन एग्जाम दे सकते हो। तो भैया जितना भी मैंने आंकड़ा आज तक किसी भी भर्ती को लेकर लगाया है वो 99% सही साबित हुआ है और आपको मेरी पिछली वीडियो में ये बात पता लग गई होगी। तो इस भर्ती को लेकर जितना भी मैंने आंकड़ा अब तक लगाया है तो उसके आधार पर मैं इस निष्कर्ष पर पहुंचा हूं। देखिए, मैं जो आपको कट ऑफ बताने जा रहा हूं मैं परसेंटाइल में बताऊंगा, ठीक है। हालांकि यूपी ट्रिपल एस सी जो कट ऑफ देता है वो स्कोर में देता है कि आपका नॉर्मलाइज्ड स्कोर कितना है, लेकिन मैं आपको परसेंटाइल बता के चल रहा हूं क्योंकि परसेंटाइल बताने से एक ठीक ठाक अनुमान लग जाता है, ठीक है ना। क्योंकि परसेंटाइल में आपको ये पता होता है कि हमसे ऊपर कितने छात्र हैं, इसलिए मैं आपको इसका स्कोर जो है main exam cut off percentile में बता रहा हूँ। तो भैया इसका जो कट ऑफ आपको बता रहा हूँ मैं वो है आपका 98.3, ठीक है। जिस छात्र का परसेंटाइल 98.3 है या इससे ऊपर है वो सभी छात्र VPO का मेन एग्जाम 100% देंगे, ठीक है। देखिए, अगर परसेंटाइल आपका इससे कम है तो आप जो है VPO के मेन एग्ज़ाम की तैयारी में ना लगे तो सही रहेगा, क्योंकि समय बिगाड़ने से कोई फ़ायदा है नहीं, ठीक है। क्योंकि इसमें जो है अगर मैं 98.3 परसेंटाइल लेता हूं तो इससे ऊपर छात्रों की संख्या 40,000 तक कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। और 40,000 छात्र ही मेन एग्ज़ाम के लिए इसमें क्वालिफाई होंगे, यानी कि 40,000 छात्र VPO का मेन एग्ज़ाम देंगे। तो 98.3 परसेंटाइल से ऊपर वाले 40-45 हज़ार छात्र जो है हो जाते हैं। तो जिस छात्र का स्कोर इतना है 98.3 परसेंटाइल, वो छात्र बिल्कुल जी जान से तैयारी में लग जाए, आपको 100% मेन एग्ज़ाम देने का मौका मिलेगा, ठीक है। दोस्तों बात कर लेते हैं SYLLABUS को लेकर। तो भैया SYLLABUS आपका वही रहेगा जो आपका वीडियो में, वीडियो 18 वाली जो भर्ती है ना, उसमें जो आपका SYLLABUS है बिल्कुल वही SYLLABUS आपका रहेगा। यानी कि 50 सवाल आपके जीएस के होंगे, 50 सवाल आपके हिंदी के होंगे और 50 सवाल आपके रीजनिंग के होंगे। कुल मिलाकर 150 प्रश्न होंगे। लेकिन नेगेटिव मार्किंग में आपको अंतर देखने को मिलेगा। जो वीडियो 2018 वाला है उसमें वन बाई टू की नेगेटिव मार्किंग थी या होगी, लेकिन VPO में नई भर्ती में वन बाई फोर मार्किंग होगी। यानी कि यूपी ट्रिपल एस सी ने अब सभी भर्तियों में one by four negative marking कर दिया है, ठीक है। तो आपके 150 प्रश्न होंगे टोटल 300 नंबर के, ये आपका SYLLABUS होगा। दोस्तों रही बात परीक्षा किस महीने में आपकी होगी, तो भैया परीक्षा यूपी ट्रिपल एस सी सितंबर में इसकी करा लेगा, ठीक है, सितंबर मानकर अपने लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ते रहें। सितंबर में यूपी ट्रिपल एस सी पूरे चांस हैं। देखिए, आचार संहिता खत्म हो चुकी है, अब यूपी ट्रिपल एस सी का मेन काम यही है कि नई भर्तियां निकालना और उनके एग्जाम कराना। और 90% से ज़्यादा यूपी ट्रिपल एस सी ने पुरानी सभी भर्तियों को कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, आचार संहिता खत्म हो चुकी है, 90% से अधिक पुरानी भर्तियां समाप्त हो चुकी हैं। अब यूपी ट्रिपल एस सी का मेन काम यही है कि नई भर्तियां का विज्ञापन जारी करना, उनके एग्जाम कराना और जल्दी जल्दी रिजल्ट देना और पैट 2022 से जल्दी जल्दी भर्तियों को पूरा करना। यही अब यूपी ट्रिपल एस सी के पास काम बचा है और आपकी जो परीक्षा है वो सितंबर में हर हाल में होगी और सितंबर मानकर ही लक्ष्य को बिल्कुल धार देते रहें और जी जान के साथ, पूरे लगन के साथ तैयारी को आगे बढ़ाते रहें। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ये हो गया आज का वीडियो। और किसी भर्ती को लेकर तो जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।